परिचये जाने पर हम सभी आगे की ओर क्यों किर गए? तब उसके पिदा ने उत्तर दिया कि ये हमारे शरीर के जड़त्व के कारण हुआ। इसकार्थ है कि कार रुकने के समय शरीर अपने जड़त्व के कारण गति मान रहा। आये अब जड़त्व तथा गति के नियमों के बारे में और अधिक सीखें। उत्तेश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। अरस्तु की भ्रामक्ता को समझना। जड़त्व के नियम को परिभाशित करना। न्यूटन के गतियों के नियम को परिभाशित करना। आवेक को परिभाशित करना। समवेक सनक्षण के नियम को समझना, किसी कण की सामय आवस्था की गड़ना करना, यांत्रिकी में समाने बलों को समझना, वर्तुल यानि वृत्य गती को परिभाशित करना, और यांत्रिकी में समस्याओं को हल करना. अरस्तु की भ्रामक्ता युनानी विचारक अरस्तु के अनुसार किसी वस्तु को गतिमान बनाए रखने के लिए एक वाहिबल आवशक होता है एक खिलोना गाड़ी व्राम आवस्ता में है जब एक बालक गाड़ी से जुड़े हत्थे को पकड़ कर खींचता है तो गाड़ी गतिमान हो जाती है और जब बालक गाड़ी का हत्ता छोड़ देता है तो गाड़ी विराम अवस्था में आ जाती है अब अरस्तू के नुसार गाड़ी इसलिए विराम अवस्था में आ जाती है क्योंकि इस पर कोई वाहे बल नहीं लग रहा है लेकिन वास्तों में गाड़ी इसलिए वराम अवस्था में आ जाती है क्योंकि प्रिष्ट से लगने वाला घर्शन बल गाड़ी की गती का ततिरोध करता है जड़त्व का नियम किसी वस्तु का जड़त्व उसका वह गुण होता है जिसके द्वारा ये अपनी विराम अवस्था में परिवर्तन का या किसी वाहे बल की अनुबस्दिती में वस्तु की एक समान गती का प्रतिरोध करती है किसी वस्तु का जड़त्व इसके द्रवेमान के अनुक्रमानुपाती होता है किसी वस्तु का वेग तब तक निश्चित रूप से बना रह सकता है जब तक उस पर कोई त्वरन या मंदन कारे ना करे ऐसी दशा केवल समतल तलों पर प्राप्त की जाती है जहां घर्शन के बल को नियून किया जाता है आईए एक उधारण देखें नीचे को ढाल युक्त तल की स्थिती में त्वरन का एक कारण पहले से उपस्तित रहता है उपर को ढाल युक्त तल की स्थिती में मंदन का एक कारण पहले से उपस्तित रहता है शेतिज तल की स्थिती में नियत गती होती है न्यूटन का गती का प्रथम नियम न्यूटन के गती के प्रथम नियम के अनुसार प्रतिक पिंड तब तक अपनी विराम अवस्था या सरल रेखा में एक समान गती के अवस्था में रहता है जब तक कि कोई वाहिबल उसे अन्य रूप में वैवेहार करने के लिए बाद्धे नहीं करता यदि किसी वस्थू पर नेट वाहिबल शूने हो तो इसका तौरण शूने होगा वस्थू पर नेट वाहिबल ना होने की स्थिति में तौरण शूने नहीं हो सकता न्यूटन का गती का दूतियनियम पहले हम सभी सम्वेख के बारे में बात करेंगे किसी वस्थू का सम्वेख इसके द्रवेमान तथा वेख के गुणन फल के रूप में व्यक्त किया जाता है P बराबर M गुणा V ये एक सदिश राशी है सम्वेख की दिशा वेख की दिशा में होती है इसका SI मातरक किलोग्राम मीटर प्रतिसेकंड होता है न्यूटन का गती का दूतियनियम कहता है कि किसी पिंड पर कार करने वाला नेट वाहिपल इसके सम्वेख परिवर्तन की दर के अनुक्रमन उपाती होता है इसका समीकरण निम्ल रूप में दिया गया है U मीटर प्रतिसेकंड के वेख से आरंभ में गतीमान M तरवेमान के एक पिंड पर विचार करें जिस पर F निउटन का बल लगाए जाने पर T समय के बाद इसका वेख V मीटर प्रतिसेकंड हो जाता है तब निउटन के दूइतिय नियम के अनुसार F पराबर M V घटा M U बटे T F पराबर M A जहां A पिंड में उत्पन तोरन है अतहा पिंड पर कारे करता नेट वाहिपल इसके द्रवेमान तथा इसमें उत्पन तोरन के गुणन फल के बराबर होता है उधारण आईए निउटन के गती के दूइतिय नियम का एक उधारण देखें एक 8 किलोग्राम द्रवेमान पर कारे करता नेट पल 25 सेकेंडों में इसकी चाल को 2 मीटर प्रति सेकेंड से 3.8 मीटर प्रति सेकेंड में बदल देता है यदे पिंड की गती की दिशा अपरिवर्तित रहे तो बल के परिमान एवं दिशा की गर्ना करें आईए इसका हल देखें दिये गए मान है M बराबर 8 किलोग्राम, U बराबर 2 मीटर प्रति सेकेंड, V बराबर 3.8 मीटर प्रति सेकेंड, T बराबर 25 सेकेंड, F बराबर MA, बराबर M, V घटा U बटे T, बराबर 8, 3.8 घटा 2 बटे 25 बल बराबर 0.58 न्यूटन क्योंकि गटी की दिशा में परिवर्तन नहीं हुआ है, बलकि वेक का परिमान बढ़ा है, इसलिए बल गटी की दिशा में ही कारे रथ होगा आवेक आवेक को किसी पिंड पर एक अल्प समयकाल के लिए कारे करने वाले बल के प्रभाव के रूप में परिभाशित किया जादा है आवेक बल तथा समय अंत्राल के गुणन फल के बराबर होता है, आई बराबर एफ गुणा टी यदि पिंड का समवेक टी समय में पी एक से पी दो परिवर्तित होता है, तो न्यूटन के गती के दूतिय नियम के अनुसार एफ बराबर पी दो घटा पी एक बटे टी आवेक आई बराबर पी दो घटा पी एक बटे टी गुणन टी आई बराबर पी दो घटा पी एक आई बराबर डेल्टा पी आवेक पिंड के समवेक में परिवर्तन के भी बराबर होता है, ये एक सदिश्राशी है तथा इसकी दिशा सम्वेग में परिवर्तन के समान होती है न्यूटन का गती का तृतिय नियम न्यूटन के गती के तृतिय नियम के अनुसार प्रतिक्रिया की सदैव समान एवं विप्रीत प्रतिक्रिया होती है क्रिया और प्रतिक्रिया का परिमान समान होता है दिशाएं विप्रीत होती हैं और वे भिन्ड पिंडों पर कारे करती हैं पत्वार की सहयता से एक नावखेता व्यक्ति भूमी पर उचलती गेंद न्यूटन की गती के तृतिय नियम के उधारण है पिंडों A और B के एक युग्म पर विचार करें तब FAB बराबर घटा FBA दोनों पिंडों के बीच अंतर क्रिया में सलगन दो बलों में से एक क्रिया बल कहा जा सकता है दूसरे बल को प्रिति क्रिया बल कहा जा सकता है सम्वेक का सनक्षन किसी निकाए को विउक्त कहा जाता है यदि निकाए वापरिवेश के बीच द्रवेमान तथा उर्जा का कोई विनिमे नहीं हो सम्वेक सनक्षन के अनुसार किसी वाह बल की आनुपस्थिति में किसी वियुक्त निकाय का कुल रैकिक सम्वेग, समान या संदक्षित बना रहता है। न्यूटन के गती के दूतिय नियम के उप्योग द्वारा व्याख्या। जहां कोई वहिबल नहीं है F पराबर शूने तो D P बटे D T बराबर शूने। P बराबर स्थिरांक, MV बराबर स्थिरांक, M1V1 बराबर M2V2। न्यूटन के गती के तृतिय नियम के उप्योग द्वारा व्याख्या। M1 तथा M2 द्रवेमानों के दो कड़ों से बने एक व्युक्त निकाय पर विचार करें। निकाय का कुल द्रवेमान है M बराबर M1 जमा M2। माना की निकाय पर एक बल F प्युक्त किया गया है जिसके कारण M1 और M2 पर करमशा F1 और F2 कारे करते हैं। यदि वियुक्त निकाय पर कारे करने वाला कोई वाहिबल नहीं है। F बराबर 0, D बटे, DT, P बराबर 0, P बराबर इस्थिरांख अथा रहकिक सम्वेक के संदक्षण कर नियम सिद्ध होता है। किसी कण की सामय आवस्था जब किसी पिंड जिस पर बल कारे करता है, उसकी व्राम आवस्था या एक समान गती की आवस्था में कोई परिवर्तन नहीं होता है, तो वो पिंड सामय आवस्था में कहलाता है। संगामी बल वेबल होते हैं, जिनकी क्रिया रेखाएं एक सार्वनिष्ट बिंदू पर प्रतिछेद करती हैं। आकरिती में चार संगामी बल F1, F2, F3 तथा F4 दर्शाय कए हैं, जिनकी क्रिया रेखाएं उपर प्रतिछेद करती हैं। सामय आवस्था में कोई पिंड व्राम आवस्था में भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। संगामी बलों की क्रिया के अंतरगत किसी पिंड के सामय आवस्था में होने के लिए अनिवारे शर्त ये है कि कारिक करने वाले सभी बलों का सधिश योग शूने होना चाहिए। लेमी का नियम यदि किसी पिंड पर कारिरत तीन संगामी बल इसे सामय आवस्था में रखते हैं तो प्रतेक बल अन्ने दो बलों के बीच के कोण की जया के समान उपाती होता है। माना की F1, F2 तथा F3 सामय आवस्था में तीन संगामी बल हैं तब लेमी के नियम के अनुसार F1 बटे साइन अलफा बराबर F2 बटे साइन बीटा बराबर F3 बटे साइन कामा यांत्रिकी में सामान बल यांत्रिकी में हमारा सामना अनेक प्रकार के बलों से होता है यांत्रिकी में मुख्य संपर्क बल घर्शन कहलाता है घर्शन इसे एक विरोधी बल के रूप में परिभाशित किया जाता है जो संपर्क वाले दो प्रिष्टों के बीच तब उत्पन होता है जब एक पिंड अन्ने पिंड के प्रिष्ट पर सरक्ती या लुड़क्ती है या ऐसा करने के लिए प्रावृत्त होती है ये दोनों पिंडों के संपर्क प्रिष्टों पर स्पर्श रेखिये कारे करता है तथा न्यूटन के गती के तृतिय नियम का पालन करता है सीमित घर्शन संपर्क में दो पिंडों के बीच घर्शन का बल जब एक पिंड अन्य पिंड के प्रिष्ट पर सरकना शुरू करने की स्थिती में होता है स्थैतिक घर्शन संपर्क में दो पिंडों के बीच घर्शन कबल जो सिप पूर्व होता है जब वास्तों में कोई पिंड किसी अन्य पिंड के प्रिष्ट पर चलना शुरू करता है गतिज घर्शन संपर्क में दो पिंडों के बीच घर्षन का बल जब एक पिंड अन्य पिंड के प्रिष्ट पर गतिमान होता है लोटनी घर्षन इसे ऐसे घर्षन के रूप में परिभाशित किया जाता है जो तब उपस्तित होता है जब पिंड जैसे की वलय, चक्ती, गोला या बेलन अन्य पिंड के प्रिष्ट पर लुड़कते हैं या ऐसा करने को प्रावरित्य होते हैं लोटनी घर्षन सरपी घर्षन से कम होता है घर्षन एक अनिवारे बुराई है घर्षन सदैव गति का विरूद करता है और घर्षन से छुटकारा पानी के लिए उड़ जाव्य होती है लेकिन साथ ही ये अनिवारे भी है क्योंकि ये हमें चलने, वस्तूओं को चलाने दो संपर्क प्रिष्ठों के बीच घर्षन गुडांक का मान कम करते हुए घर्षन को घटाया जा सकता है इसे निम्दांकित तरीकों से किया जा सकता है पॉलिश करके, लिवरिकेंट्स के उप्योग द्वारा चिकना करके, सरपी को लोटनी में परिवर्थित करके वरित्य या वर्तुल गदी जब कोई पिंड किसी वरित्ताकार पत पर चलता है तो इसकी गदी वरित्य गदी कहलादी है और यदि कोई पिंड किसी वरित्य पत पर नियतांक चाल से घुमता है तो इसकी गदी एक समान वरित्य गदी कहलादी है पिंड पर पल निम्न रूप में व्यक्त है एफ पराबर मे बराबर मवी वर्ग बटे आर यह सदैव वृत्य पत के केंद्र की ओर निर्दिश्ट होता है इसलिए इसे अभी केंद्र पल कहा जाता है चैति जिक वृत्य गती के कुछ उधारण निम्नवत है किसी समतल सड़क पर वृत्य मोड लेने वाला वाहन जब कोई वाहन किसी समतल सड़क पर वृत्य मोड लेता है तो वाहन के टाइरों तथा सड़क के बीच घर्शन का बल वाहन को आवशक अभी केंद्र बल प्रदान करता है वह अधिक्तम चाल जिससे एक वहन आर त्रिज्या का वृत्तिय मोड ले सकता है, निम्न प्रकार व्यक्त है F बराबर MA बराबर MV वर्ग बटे आर, V बराबर वर्गमूल म्यू आरजी, जहां V बराबर वहन की चाल, म्यू बराबर घर्शन गुडांग सडकों की बैंकिंग तो 10 थीटा बराबर V वर्ग बटे आरजी, जहां थीटा बैंकिंग का कोण है साइकिल सवार का जुकना भूमी बर वृत्ताकार मोड लेता हुआ साइकल सवार, स्वयम को सदैव, ओर्द्व जुका लेता है, ताकि वो स्वयम को परियाप्त अभी केंद्र बल प्रदान कर सके यांत्रिकी में समस्याओं को हल करना यांत्रिकी में सामान समस्या को हल करने के लिए हमें निम्न चरणों का उप्योग करना चाहिए चरण एक एक आरेक बनाएं, चरण तू, संयोजन के किसी सुविधा जनक भाग को निकाय के रूप में चुनें चरण तीन, एक प्रिथक आरेक खीचें, जो निकाय तथा पिंडों के सयोजन के शेश भागों द्वारा निकाय पर आरोपित सभी बलों को समलित करके दर्शाता हो चरण चार, इस आरेक में बलों के बारे में वही सूचनाय समलित करें, जो या तो आपको दी गई हो, या जिनके बारे में आप निश्चित हों चरण पांच, यदि आवशक हो, तो सयोजन से किसी अन्य निकाय के लिए भी यही विधी अपनाएं क्या आप जानते हैं, सर आईजक न्यूटन का जन्म 1642 में हुआ, उसी वर्ष गैलीलियो की मृत्य हुई थी, उनका जन्म एक निर्धन क्रिशक परिवार में हुआ, वे 1661 में केम्रिज विश्वित्याले में अध्यान के लिए भीजे गए, 1665 में न्यूटन ने सेप किरने की घटना का अवलुकन किया, इस सरल घटना ने न्यूटन को गुरत्व का संबंध, चंद्रमा को उसकी कक्षा में रखने वाले बल से जोडने की संभावना की खोजबीन के लिए प्रेरित किया, इससे अंतता उन्होंने गुरत्व के सारव पृत्रिक नियम का प्रतिपादन किया, एक डाइन बल वह बल होता है जो एक ग्राम द्रवेमान के पिंड में एक सेंटिमीटर प्रतिसेकंड वर्ग का तौरण उत्पन करता है, बल का एक ग्राम भार वो बल होता है जिससे एक ग्राम द्रवेमान का कोई पिंड पृत्वी के केंद्र की ओर आकर्शित होदा है। बल समय ग्राफ का अक्षित्र किसी दिये गए समय में दिये गए बल के आवेक का परिमान प्रधान करता है। सहरांश आईए हमने जो कुस्ती का है उसे संक्षेप में दोहराएं। गुरुत्व एक प्राकृतिक परिखटना है जो भौतिक पिंडों को उनके द्रवेमानों के समानुपाती बल से आकर्शित करती है। किसी पिंड का जड़त्व इसका वो गुण होता है जिसके द्वारा ये वाहे बल की अनुपस्तिती में पिंड की वरामावस्था या एक समान गती की अवस्था में परिवर्तन का विरोध करता है। न्यूटन के गती के प्रथम नियम के अनुसार हर चीज निरंतर अपनी वरामावस्था या एक सीधी रेखा में एक समान गती की अवस्था में रहेगी। यदि इस पर कारे करने वाला कोई वाहे बल आरोपित ना किया जाए। न्यूटन के गती के दूइतिय नियम के अनुसार किसी पिंड पर कारे करने वाला नेट वाहे बल इसके समवेग में परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होता है। आवे को किसी पिंड पर बल के प्रभाव के रूप में परिभाशित किया जाता है, जो इस पर अल्प समाय अंतराल के लिए कारे करता है। न्यूटन के गती के तीसरे नियम के अनुसार तत्यक्रिया की सदैव, समान वा विप्रीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। समवेग संदक्षण के नियम के अनुसार किसी वाहिबल की अनुपस्थिती में किसी प्रतक्रित निकाय का कुल रैकिक समवेग, समान या संदक्षित बना रहता है। जब किसी पिंड की व्रामा अवस्था या एक समान गदी की अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं होता जिस पर की बल कारे करते हैं तो वो पिंड सामय अवस्था हमें कहलाता है।